हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमने अपनी पिछली वीडियो में Determiners जो टॉपिक है English का वो स्टार्ट किया था और उसमें हमने दो यानी कि सम और एनी, इन दो Determiners को हमने डिस्कस करा था। तो आज जो मैं नेक्स्ट, अ, आगे दो हम पढ़ेंगे, इससे पहले सबसे पहले आपको मैं जो कल का हमने पढ़ा उसको थोड़ा सा रिवाइज़ करवा देता हूँ, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये टॉपिक थोड़ा कंफ्यूजिंग है। एक बार अगर आपको ये टॉपिक समझ आ गया और आप जब इसके प्रैक्टिस क्वेश्चंस करोगे, जो मैं आपको जल्दी ही उसकी वीडियो भी प्रोवाइड कर दूंगा, तो आपको ये टॉपिक भी कंफर्म हो जाएगा। देखिए, सबसे पहले कल हमने जो पहला पढ़ा था डिटर्मिनर, वो था सम। सम का यूज़ होता किसके लिए है दोस्तों? वो होता है काउंटेबल नाउन प्लूरल के लिए, यानी कि सम बॉयज़, सम गर्ल्स, और अनकाउंटेबल नाउन के लिए। अनकाउंटेबल नाउन यानी कि जिसका प्लूरल नहीं हो सकता है, जैसे कि मनी, वाटर, मिल्क, इनका आप प्लूरल नहीं कर सकते, मिल्क्स नहीं कर सकते, वाटर्स नहीं कर सकते, वो होते हैं अनकाउंटेबल नाउन। ठीक है, सम का यूज़ सिर्फ इन्हीं दो के लिए होता था। अगर हम रूल की बात करें कि सेंटेंस में सम का यूज़ कब किया जाएगा, जिसके बेसिस पे हमें क्वेश्चंस आएंगे, अगर सेंटेंस पॉजिटिव हो, पॉजिटिव हो या फिर इंटेरोगेटिव नेगेटिव हो, यानी कि नेगेटिव इंटेरोगेटिव, उस वक्त हम सम का यूज़ करेंगे। और जो इसका सेकंड रूल था वो ये था कि जब भी कभी क्वेश्चन में रिक्वेस्ट, सेंटेंस में रिक्वेस्ट की बात की गई हो, पोलाइट रिक्वेस्ट करें, जैसे कि किसी को बोलें can you, could you, would you, या प्लीज़, काइंडली, इसके जैसे वर्ड्स अगर यूज़ किए गए हों सेंटेंस में, तो हम सम का यूज़ करेंगे। पर यह भी याद रखना आपको सम का यूज़ सिर्फ और सिर्फ प्लूरल्स और अनकाउंटेबल नाउन के लिए करना है। और वहीं पर सेकंड जो हमने पढ़ा था वो था एनी। एनी बिल्कुल इसका उल्टा था। एनी सिंगुलर नाउन के लिए भी लगता है, काउंटेबल सिंगुलर नाउन के लिए भी लगता है, काउंटेबल प्लूरल नाउन के लिए भी लगता है। यानी कि आप ये बोल सकते हो एनी बॉय या any boys, any book, any books, कुछ भी आप बोल सकते हो। इसी के साथ साथ इसका अनकाउंटेबल नाउन के साथ भी यूज़ होता है। Any water, any milk, any money, उन सब के साथ भी इसका यूज़ होता है। यानी कि एनी का यूज़ किसी भी नाउन के साथ हो सकता है। अगर इसके रूल की बात की जाए कि सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे देख के हम पहचान लेंगे कि यहाँ पर एनी का यूज़ हो सकता है, तो सबसे पहले सेंटेंस नेगेटिव होना चाहिए।
कि सेंटेंस में नॉट इस टाइप का, नॉट, नेवर इस टाइप में सेंटेंस में कोई वर्ड यूज़ किया गया हो, और दूसरा या तो इंटेरोगेटिव हो। जैसे हम बोलते हैं ना कि किसी को पूछते हैं कि आपके पास कोई पेन है, do you have any pen, तो सिर्फ और सिर्फ इंटेरोगेटिव हो, उसमें नेगेटिव ना हो। नेगेटिव सिर्फ सिंपल सेंटेंस में हो कि सिंपल सेंटेंस यूज़ किया हो उसमें नेगेटिव हो, और दूसरा इंटेरोगेटिव। जो इसका सेकंड रूल था वो जैसे कि देख सकते हैं कि अगर क्वेश्चन में इस टाइप के वर्ड्स यूज़ किए गए हों दोस्तों, इन वर्ड्स का मतलब ही यही है, barely, seldom, hardly, scarcely, rarely, whether, doubt, कि कोई चीज़, अ, मुश्किल से ही प्रेजेंट है। ये, ये पर्टिकुलर वर्ड्स ही नेगेटिव, नेगेटिविटी को रेफर करते हैं। तो जब भी ये वाले वर्ड्स यूज़ किए गए हों तो आप सिर्फ और सिर्फ एनी का ही यूज़ करोगे। ये था इसका सेकंड रूल। आज जो दोस्तों मैं नेक्स्ट Determiners लेकर आया हूँ वो है मच एंड मैनी। सबसे पहले हम मच एंड मैनी का पढ़ते हैं कि मच और मैनी यूज़ कब करते हैं। काफ़ी लोगों को पता होगा, लेकिन आज, अ, जिनको नहीं पता है उनकी कंफ्यूजन, कंफ्यूजन आज बिल्कुल ही दूर हो जाएगी। देखो दोस्तों, जैसा कि हमने पहले पढ़ा, एक होता है काउंटेबल नाउन और एक होता है uncountable noun. Countable noun singular भी हो सकता है, काउंटेबल नाउन सिंगुलर भी हो सकता है और प्लूरल भी हो सकता है। एनी बॉय, बॉय या बॉयज दोनों हो सकते हैं, लेकिन अनकाउंटेबल नाउन हमेशा सिंगुलर ही होता है। सिर्फ वाटर हो सकता है, वाटर्स नहीं होगा। ठीक है, अब किसी को इस पर कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। मच का यूज सिर्फ और सिर्फ अनकाउंटेबल नाउन के साथ होगा। मच का यूज याद रख लीजिए, मच का यूज सिर्फ और सिर्फ अनकाउंटेबल नाउन के साथ होगा। यानी कि जब भी सेंटेंस में ऐसी बात की गई हो ना, हम बोलते हैं ना कि अनकाउंटेबल नाउन जैसे how much money you have, how much money, क्यों मनी के साथ मच यूज किया गया? क्योंकि मनी का प्लूरल होता ही नहीं है, money is a uncountable noun. वहीं पर अगर मैं मैनी की बात करूं तो ये सिर्फ और सिर्फ काउंटेबल प्लूरल के साथ आएगा, काउंटेबल नाउन प्लूरल के साथ आएगा। जैसे कि हाउ मैनी बॉयज या हाउ मैनी बुक्स, जैसे कि नीचे एग्जाम्पल में लिखा हुआ है। एग्जाम्पल्स पढ़ते हैं आपको और अच्छे से ये समझ आ जाएगा। ये बहुत ही आसान है दोस्तों, मच और मैनी का काफ़ी आसान है क्योंकि ये हम डेली लाइफ में यूज़ भी करते हैं। देखिए, there is much traffic on the road. Much क्यों यूज़ किया गया? क्योंकि ट्रैफिक का ट्रैफिक्स नहीं होता, much, traffic is a uncountable noun, इसलिए मच का यूज़ किया गया। वहीं पर, वहीं पर बुक्स, बुक्स क्या है? एक काउंटेबल प्लूरल नाउन है, क्योंकि बुक्स को हम गिन सकते हैं कि ये एक है, दो है, तीन बुक है, चार बुक है। ट्रैफिक को गिना जा सकता है, एक ट्रैफिक है, दो ट्रैफिक है, तीन ट्रैफिक है, नहीं। वाटर को गिना जा सकता है, नहीं। इसलिए तो there are many books in the library, countable plural noun है तो मैनी का यूज़ किया गया है। सेकंड एग्जाम्पल देखिए, there is not much water in the pot. यहाँ पर इतना ज़्यादा पानी नहीं है पॉट में, ना के बराबर पानी है पॉट में। तो water is a uncountable noun, therefore we have to use much. Next example है, many students have gone to picnic. काफ़ी स्टूडेंट्स पिकनिक गए हुए हैं, ठीक है। अब देखो स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स है काउंटेबल प्लूरल नाउन। ऐसा भी नहीं है कि अगर सौ स्टूडेंट खड़ा आप गिन नहीं सकते, गिन सकते हैं हम बिल्कुल। इन शॉर्ट अगर आपको कंफ्यूजन है ना, अगर काउंटेबल और अनकाउंटेबल है, जिनको आप नंबर्स में गिन सकते हो दैट आर काउंटेबल नाउन, जिसको आप नंबर में नहीं गिन सकते वो होते हैं अनकाउंटेबल नाउन। अनकाउंटेबल काउंटेबल नाउन की सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटी होती है, जैसे कि मिल्क की क्वांटिटी होती है कि ये पाँच लीटर है या छः लीटर है, उससे ना वाटर की क्वांटिटी होती है, ठीक है। इनका नंबर नहीं होता। अनकाउंटेबल नाउन के लिए अनकाउंटेबल नाउन का कोई नंबर नहीं होता, लेकिन काउंटेबल नाउन नंबर में ही रिप्रेजेंट किए जाते हैं, ठीक है। ये था मच और मैनी। मुझे उम्मीद है ये बिल्कुल ही सिंपल था डिटर्मिनर, ये आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आ गया होगा। नेक्स्ट जो आ रहा है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बोलूँगा दोस्तों, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको अच्छे से समझना है वो। ये देखिए नेक्स्ट है लिटल और फ्यू। ये क्यों इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसके बेसिस पे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं और पूछे भी गए हुए हैं, क्योंकि इसमें पर्टिकुलर में तीन टाइप्स आती हैं। कभी-कभी सेंटेंस में लिटल यूज़ होता है, कभी-कभी सेंटेंस में फ्यू यूज़ होता है, कभी-कभी सेंटेंस में ए लिटल यूज़ होता है और कभी-कभी सेंटेंस में ए फ्यू यूज़ होता है, और कभी-कभी सेंटेंस में द लिटल यूज़ होता है और कभी-कभी सेंटेंस में द फ्यू यूज़ होता है। ये तीन हर लिटल की और तीन फ्यू की, ये आपको समझना है। ये मेरा वादा है, जब आप ये अभी समझ लोगे आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। इसके बेसिस पे काफ़ी एग्जाम्पल्स भी मैंने इसके नीचे लिखी हुई है। देखो सबसे पहले हम आते हैं लिटल और फ्यू पे। लिटल यूज़ किसके लिए होता है? जैसे कि हमने ऊपर पढ़ा था ना, मैनी यूज़, मच यूज़ किसी किसके लिए होता है? मच यूज़ होता है अनकाउंटेबल नाउन के लिए। लिटल भी यूज़ होता है अनकाउंटेबल नाउन के लिए, अनकाउंटेबल नाउन के लिए यूज़ होता है। वहीं पर फ्यूज, फ्यू किसके लिए यूज़ होता है? फ्यू यूज़ होता है काउंटेबल प्लूरल नाउन के लिए। ये दोनों बातें क्लियर हुई। लिटल यूज़ होता है काउंट, अनकाउंटेबल नाउन के लिए, फ्यू यूज़ होता है काउंटेबल नाउन के लिए।
अब होता क्या है कि लिटिल और फ्यू में क्या बात होती है कि हम जब सेंटेंस में बात की जाएगी ना लिटिल और फ्यू के लिए, दोनों में सेंटेंस में जब बात की जाएगी वो नेगेटिव बात की जाएगी। नेगेटिव बात मतलब वहाँ पर नॉट का इस्तेमाल हुआ होगा, ठीक है, वहाँ पर नॉट का इस्तेमाल हुआ होगा। और लिटिल और फ्यू में होता क्या है दोस्तों, मैं आपको सीधे एक ही बार में बता देता हूँ, पहले लिटिल का ही बता देता हूँ, सुनो। एक तो अनकाउंटेबल नाउन के लिए यूज़ होता है, दूसरा ये सेंटेंस जो जिसमें लिटिल हमें यूज़ करना है उसमें सेंटेंस नेगेटिव होना चाहिए, और अगर किसी भी चीज़ की बात की जा रही हो, किसी भी क्वांटिटी की बात की जा रही हो, वो ना के बराबर होगी। जैसे हम बोलते हैं ना, there is not little water in the pot. देखो, there is not little water in the pot. तो यहाँ पर ये मैंने लिटिल क्यों यूज़ किया, मैंने वाटर को देखकर यूज़ किया क्योंकि अनकाउंटेबल नाउन था। और यहाँ पर क्या बात की जा रही थी कि यहाँ पर पानी ना के बराबर है, पानी है ही नहीं। सेम सेम फ्यू चलता है, बस फ्यू में यहाँ पर अनकाउंटेबल नाउन आता था, यहाँ पर काउंटेबल नाउन आता है। यहाँ पे क्वांटिटी की बात की जाती है, यहाँ पर नंबर की बात की जाती है। जैसे मैंने यहाँ बोला, यहाँ किसी हमारे पॉट में ज़्यादा पानी नहीं है, ना के बराबर पानी है, वहीं पर यहाँ पर मैं क्या यूज़ कर सकता हूँ, as I have few books I can hardly pass this exam. Hardly दोस्तों मैंने आपको बताया था कि हार्डली का मतलब ही होता है ना के बराबर, तो यहाँ पर फ्यू का यूज़ किया गया। मुझे उम्मीद है आपको लिटिल और फ्यू का समझ आ गया होगा। अगर कंफ्यूजन है तो मैं, मैं एक और बार ये आपको ये बिल्कुल शॉर्ट में कंफर्म कर देता हूँ। लिटिल का यूज़ होगा अनकाउंटेबल नाउन के लिए जब भी चीज़ें ना के बराबर होगी, जब भी चीज़ों की क्वांटिटी ना के बराबर होगी। फ्यू का यूज़ होगा काउंटेबल नाउन के लिए, काउंटेबल प्लूरल नाउन के लिए जब भी नंबर्स ना के बराबर होंगे। इसलिए यहाँ पर बुक्स के लिए यूज़ किया गया फ्यू, यहाँ पर मिल्क के लिए यूज़ किया गया, मिल्क क्वांटिटी में होता है। नेगेटिव तो दोनों है, इधर भी नॉट का यूज़ किया, उधर इधर भी हार्डली का यूज़ किया गया, हार्डली होता ही है ना के बराबर। तो लिटिल और फ्यू का तो पता चल गया, ये होते हैं ना के बराबर जब भी चीज़ें हों उस टाइम लिटिल और फ्यू का यूज़ किया जाएगा। लेकिन नेक्स्ट है ए लिटिल और ए फ्यू। ए लिटिल और ए फ्यू भी सेम है, बस यहाँ पर क्या होगा, सेंटेंस नेगेटिव से पॉजिटिव हो जाएगा। क्यों पॉजिटिव हो जाएगा? क्योंकि यहाँ पर बोला गया होगा कि थोड़ा थोड़ा यानी कि सम क्वांटिटी बताई गई होगी। कि यहाँ बोलते हैं ना कि अ, कि यहाँ पर थोड़ा सा पानी है, ये नहीं बोला कि पानी तो है ही नहीं, पानी है ही नहीं, ये नहीं बोलते हैं, थोड़ा सा पानी है पीने के लिए, तो वो थोड़ा ही, वो थोड़ी चीज़ ही पॉजिटिव सेंस लाती है। जब भी सेंटेंस में थोड़े की बात की गई कि हमें लगे कि सेंटेंस में जो सेंस आ रही है ये थोड़े की बात की जा रही है, सम की बात की जा रही है, तो उस वक्त हम लिटिल का यूज़ करेंगे। वहीं पर, वहीं पर ए फ्यू का यूज़ कब होगा, जब भी सेंटेंस पॉजिटिव होगा और वहीं पर थोड़ा बात की जा रही हो। बस डिफरेंस कहाँ आता है, ये क्वांटिटी की बात करता है, यानी कि there is some milk in the pot, तो यहाँ पर देयर इज सम बुक्स, ठीक है, समझ रहे हैं आप, बुक्स और वाटर, बुक्स आया नंबर्स के केसेस में यानी कि काउंटेबल नाउन प्लूरल, और वाटर आया अनकाउंटेबल नाउन के लिए। एग्जाम्पल्स देखिए आपको समझ आ जाएगा। A little knowledge is a dangerous thing. A little knowledge, a little क्यों आया? या तो लोगों को बिल्कुल भी ज्ञान ना हो किसी चीज़ का चलता है, या तो बहुत ज्ञान हो चलता है। अगर किसी चीज़ का थोड़ा सा पता हो ना तो वो चीज़ सही नहीं रहती है। इसलिए यहाँ पर ये थोड़े की बात कर रहा है कि थोड़ा नॉलेज बहुत ही डेंजरस चीज़ होती है, तो ए लिटिल नॉलेज। अब आप बोलोगे कि नॉलेज कैसे पता चलेगा कि अनकाउंटेबल नाउन है कि काउंटेबल, नॉलेज का प्लूरल नहीं होता है, तो ये अनकाउंटेबल नाउन है। वहीं पर the paper was tough, paper tough था, only a few students have passed. Paper tough था, बहुत ही कम बच्चे पास हुए, थोड़े बच्चे ही पास हुए, ना के बराबर बच्चे पास नहीं, ये नहीं बोल रहा हूँ मैं, ना ही सेंटेंस में नॉट का यूज़ कर रहा हूँ, कोई नेगेटिव सेंस नहीं आ रही है। नेगेटिव सेंस सिर्फ फ्यू, लिटिल और फ्यू के लिए आती है। ए लिटिल और ए फ्यू के लिए सेंटेंस पॉजिटिव हो जाता है, इसलिए there was, the paper was tough, only a few students have passed, कि कुछ ही बच्चे पास, थोड़े ही बच्चे पास हुए। लास्ट जो दोस्तों हमारा आज का है वो है द लिटिल और द फ्यू। सबसे पहले मैं आपको ऊपर वाली कंफ्यूजन, कंफ्यूजन जो है वो क्लियर कर देता हूँ। फ्यू, लिटिल यूज़ होता था और फ्यू यूज़ होता था किसके लिए? लिटिल सेंटेंस नेगेटिव के लिए, कि सेंटेंस नेगेटिव होना चाहिए, ना के बराबर चीज़ें होनी चाहिए। फ्यू सेंटेंस नेगेटिव होना चाहिए, ना के बराबर चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है, दोनों नेगेटिव के लिए। बस लिटिल क्वांटिटी के लिए होता है और फ्यू नंबर के लिए होता है, यानी कि लिटिल अनकाउंटेबल नाउन और फ्यू काउंटेबल प्लूरल नाउन के लिए यूज होता है। वहीं पर ए लिटिल और ए फ्यू की बात की जाए ए लिटिल क्या करता है, ये तभी यूज़ करेंगे जब सेंटेंस में थोड़े की बात की गई हो, यानी सेंटेंस पॉजिटिव हो, सेंटेंस में सम की बात की गई हो, क्वांटिटी जो है सम में हो। वहीं पर ए फ्यू नंबर जो है वो सम में हो, यानी कि काउंटेबल नाउन की जो प्लूरल है उसमें बोला गया हो कि हाँ थोड़े से बच्चे हैं क्लास में। और अगर ए लिटिल की बात की जाए कि थोड़ा सा पानी है पॉट में। अब द लिटिल और द फ्यू का यूज़ कब किया जाता है, तो ये किया जाता है दोस्तों जब भी सेंटेंस में पूरी क्वांटिटी की बात की जाए, जब भी सेंटेंस में पूरी क्वांटिटी की बात की जाए, होल, होल यानी कि पूरा, मैंने ब्रैकेट में लिखा हुआ है हिंदी में, पूरा इन क्वांटिटी, जबकि द फ्यू की होल इन नंबर। जैसे मैं बोलूँ आज सारे के सारे बच्चे, whole class is present today, इस टाइप में, ठीक है। एग्जाम्पल देखिए आपको समझ आ जाएगा। He has lost the little money that his father has sent. जो उसके फादर ने उसको मनी सेंट की थी ना, भेजी थी ना, वो उसने पूरी की पूरी घुमा दी, पूरी की पूरी घुमा दी, मतलब यहाँ पर यूज होगा द लिटिल. मनी है इसलिए द लिटिल, द फ्यू नहीं होगा। रुपी होता, अगर रुपीज होता तब आ सकता था द फ्यू, कि उसने सारे के सारे रुपीस घुमा दिए जो उसने, जो उसके फादर ने उसको सेंड किए थे। लेकिन यहाँ पर मनी है, अनकाउंटेबल ना होना, इसलिए द लिटिल. वहीं पर दूसरी एग्जाम्पल देखिए, he has donated the few books he had to the library. उसने वो सारी की सारी बुक्स वापस कर दी जो उसने लाइब्रेरी से ली थी। अब बुक्स क्या है, काउंटेबल प्लूरल नाउन, यानी कि नंबर में बात की जा रही है, इसलिए द फ्यू का यूज़ किया गया है। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के जो हमने दो इंपॉर्टेंट, और ये वाला तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बेसिस पे आप रखिए, क्वेश्चन तो पूछा ही जाएगा। मच और मैनी और लिटिल और फ्यू के बारे में आज मैंने पढ़ा। अगर आपको कन्फ्यूज़न आता है, मुझे लग, अगर आपको लगे कि आपको कन्फ्यूज़न है लिटिल और फ्यू में, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो जैसी मैं बनाऊंगा, मैं शुरू में आपकी पहले लिटिल और फ्यू की कन्फ्यूज़न ही दूर करूंगा, क्योंकि ये समझना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। आगे जो केसेस आएंगे आगे तो आसान ही है, आगे भी मच और मैनी की तरह ही होंगे, बिल्कुल सिंपल केसेस हैं, लेकिन लिटिल और फ्यू वाला काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। पहले बताता हूँ, सम और एनी और लिटिल फ्यू, इनके बेसिस पे आप रख लो, आपको एक क्वेश्चन पूछा ही जाएगा, कंफर्म बोल रहा हूँ मैं, इनके बेसिस आपको क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। बाकी होते हैं तो बहुत टाइप के हैं दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा होते हैं, तो इतने ज़्यादा तो हम अगर आप बोलो कि इतना डीप जाना है तो फिर उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। जितने भी एग्ज़ाम में आते हैं हम उनको पूरा पक्का पढ़ेंगे ताकि हमारा कोई एक्स्ट्रा मार्क्स जो हम ले सकें वो भी हमें मिल सके। तो अगर आपको कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें मैं जो लास्ट के एक दो केस, एक दो रूल जो एक दो और बचा हुआ है उनको भी हम डिस्कस कर लेंगे। और उसके बाद जो उसके नेक्स्ट वीडियो आएगी मैं काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चंस लेकर आऊँगा और फिर आपका determiners टॉपिक भी कंप्लीट, और उसके बाद इंग्लिश का आपका सिर्फ और सिर्फ एक बचेगा, वो है प्रेपोजिशंस। तो आप रख लीजिए कि नेक्स्ट वीक आपका इंग्लिश का सारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। आप एंटोनियम सिनोनिम की चिंता मत कीजिए, उसकी पीडीएफ मैं आपको अपने टेलीग्राम लिंक में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। तो मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में।